Hello kids, welcome to our channel. तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी NCERT क्लास थर्ड की इंग्लिश का एक और चैप्टर, यूनिट एट का ही ये चैप्टर है, माई सिली सिस्टर। सिली का क्या मतलब होता है? बुद्धू। और ये स्टोरी किसके बारे में है? एक ब्रदर के बारे में, एक उसके सिस्टर है एंड मदर से वो बात कर रहा है। और वो मम्मा को क्या बोल रहा है कि आपकी जो बेटी है ना, ये बहुत ही ज़्यादा सिली है, ये चाइल्डिश है। तो चलिए समझते हैं इस चैप्टर को। सबसे पहले करेंगे इसकी रीडिंग, जानेंगे इसके मीनिंग, देन फिर उसके बाद हम करेंगे word meaning, question answers, then extra question answer and फिर चैप्टर को बाय करते हुए नया चैप्टर शुरू करेंगे। चलिए सबसे पहले रीडिंग करके चैप्टर शुरू करते हैं। Mother, your baby is silly. She is so very childish. She does not know the difference between lights in the street and the bright stars. Mother, अब मदर कौन बोलेगा? भाई बोलेगा, ठीक है। भाई बोल रहा है अपनी मम्मा को कि मम्मा आपकी जो बेबी है ना वो बहुत ज़्यादा सिली है, मतलब कि बुद्धू है, ठीक है, उसे कुछ नहीं पता। She is so very childish. Childish मतलब कि बच्चों जैसी हरकत है उसकी। जैसे छोटे छोटे हम कोई बच्चा जैसे बहुत ज़्यादा रो रहा होता है तो हम क्या बोलते हैं, क्या छोटे बच्चों की तरह रो रहा है, तो इसका मतलब हो गया चाइल्डिश, ठीक है। आगे चलते हैं। She does not know the difference between light in the street and the bright stars. वो चाइल्डिश क्यों है? क्योंकि उसे ये भी नहीं पता कि जैसे जो स्ट्रीट्स में, मतलब कि जो गलियों में आपके उधर रोड्स के ऊपर लाइट होती है उसमें और जो स्टार्स ऐसे शाइन कर रहे होते हैं उसको, उन दोनों के बीच में डिफरेंस भी नहीं पता। When we when we play with pebbles she think they are real food. She even tries to put them into her mouth. जब हम खेल रहे होते हैं ना पेबल्स के साथ, पेबल्स मतलब कि छोटे छोटे पत्थर, ठीक है, तो उन उसको क्या लगता है कि ये रियल फूड है। और कई बारी तो उसको वो क्या करती है, खाने का ट्राई करती है, अपने मुंह में उन पत्थरों को डालने लगती है। When I open a book before her and ask her to learn her A B C, she tears the pages with her hands and roar with a joy, with joy at nothing. This is your baby's way of doing her lessons. तो अब आगे क्या बोला है कि जब मैं मतलब बुक खोलता हूँ उसको पढ़ाने के लिए ए बी सी, अब जो बड़ा भाई होगा या फिर बड़ी बहन होगी वो हमेशा छोटे बच्चों को पढ़ाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो वो जब उसको बुक खोल के देता है ताकि वो अपनी ए बी सी कर पाए, अच्छे से वो पढ़ पाए, याद कर पाए, तो वो क्या करती है, उन पेजेस को फाड़ देती है अपने हाथों से और उसे मतलब वो खुश हो रही होती है ऐसा करके। और भी जो फिर आगे ब्रदर है वो क्या कहता है, मम्मा ये देखो आपकी बेटी ऐसे पढ़ती है, हम कैसे पढ़ते हैं, एक पेज पढ़ते हैं देन फिर टर्न करते हैं, और आपकी बेबी कैसे करती है, वो तो फाड़ फाड़ के ऐसे पढ़ रही होती है एंड इतना खुश हो रही होती है कि पता ही वो क्या कर रही है। आगे यहाँ पर एक डंकी आया हुआ है एंड देखो जो बड़ा भाई है वो छोटी बहन को ऐसे डांट रहा है।
When I shake my head at her in anger and scold her or call her naughty, she laughs and think it great fun. ठीक है, अब जब मैं उसे डांटता हूँ, जैसे हम कोई गलत काम करते हैं तो मम्मी पापा हमें डांट रहे होते हैं, ठीक है, या फिर टीचर हमें डांट रही होती है। अब जब भाई भी अपनी बहन को ऐसे डांट रहा होता है या फिर उसको कह रहा होता है कि तुम बहुत ज़्यादा नॉटी हो, नॉटी मतलब कि शैतान, तो वो खुश हो रही होती है और उसे क्या लगता है कि ये तो मेरी तारीफ़ हो रही है। जैसे शिनचैन नहीं करता, वो भी कहता है ना अब इसमें इतना भी खास नहीं हूँ, वैसे ही जो ये गर्ल है ये भी समझती है कि उसकी तारीफ़ कर रहा है भाई और वो खुश हो रही होती है। Everybody knows that the father is away, but sometimes I call out father playfully. She looks quickly about her excitement, about her in excitement and thinks that father is near. अब देखो उनके पापा क्या करते हैं, कहीं पर बाहर काम करते हैं और सबको पता है कि पापा यहाँ पर नहीं है। तो जब मैं मतलब ऐसे खेलते हुए कई बार पापा बोल देता हूँ या फिर फादर बोल देता हूँ और वो खुश हो जाती है और वो सोचती है कि पापा यहाँ पर आ गए हैं। Sometimes I hold a class with donkey and that our, uh, that's our washerman brings to carry away the dirty clothes. I warn her that I'm the schoolmaster and that she better not to make any noise. ठीक है, अब आगे क्या बताया हुआ है, अब उसको क्या करते हैं, जैसे कि हो सकता है कि शायद जो भाई है उसे टीचर बनना है, तो जब वो मतलब जो वॉशरमैन होता है, जो कपड़े लेने के लिए धोबी आता है ना, गंदे कपड़े लेने के लिए धोबी आता है, अपने साथ वो डोंकी लाता है ताकि वो जो क-, कपड़े होंगे उनको लेकर जा पाए, ठीक है, उठा कर ले जाए ऐसे आराम से। तो फिर जब मैं मतलब उन डोंकीज़ के साथ क्लास लेता हूँ, मतलब उनको थोड़ा पढ़ाने का ट्राई करता हूँ या फिर ऐसे बातें कर रहा होता हूँ, तो फिर मैं उसको क्या बोलता हूँ कि मैं स्कूल मास्टर हूँ, मैं टीचर हूँ और नॉइज़ नहीं करना है, शोर नहीं करना है। Only then she keeps quiet, और फिर सिर्फ तभी वो क्या होती है, कई बारी शांत हो जाती है। I insist that she should call me dada. अब जैसे कुछ इंडिया के कुछ, अ, स्टेट्स होती है, फिर जगह होती है, वहाँ पर दादा का मतलब होता है बड़ा भाई। वैसे तो दादा का मतलब होता है दादाजी, ग्रैंडफादर, पर कहीं पर दादा का मतलब बड़ा भाई भी होता है। Your baby wants to catch the moon. She is really funny. Mother, your baby is silly. She is very childish. ठीक है, अब वो बेबी क्या करना चाहती है, मून को पकड़ना चाहती है। मून को कोई पकड़ सकता है? नहीं ना, पर वो पकड़ना चाहती है। और फिर भाई क्या कहता है कि वो बहुत ज़्यादा क्या है, फनी है। और वो कहता है कि मम्मा आपकी बेबी बहुत ज़्यादा चाइल्डिश है और वो क्या है, सिली है।
तो इस स्टोरी से हमें क्या समझ आया? देखो देखो, जैसे कि जो बड़ा भाई था वो भी कभी बच्चा था तो वो ऐसी हरकतें करता है, ठीक है। पर जैसे जैसे हम बड़े होते हैं ना, हमें समझ आता है कि हम जो कर, काम करते हैं, मम्मा पापा में डांटते हैं, वो गलत है। तो वैसे ही वो अपनी बहन को समझा रहा होता है कि ये ये गलत है, ये ये ठीक है। क्या वो उसको डांट रहा होता है गुस्से में? नहीं, वो उसे प्यार से समझा रहा होता है। ये स्टोरी लिखी है रविंद्रनाथ टैगोर ने, जिन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है। एंड राष्ट्रीय गान जब खाते हैं ना स्कूल में, जन गण मन, वो इन्होंने ही लिखा है। चलिए अब करते हैं इसके न्यू वर्ड्स। चाइल्डिश मतलब कि बच्चों जैसा, पेबल्स हो गए छोटे छोटे स्टोन्स, डंकी हो गया एनिमल, डर्टी मतलब कि गंदा, एंगर मतलब कि गुस्सा, एक्साइटमेंट बहुत ही ज़्यादा खुश होकर, प्लेफुल खेलते हुए या फिर मतलब खेलते हुए समय, नॉटी हो गया शैतान, वॉशरमैन हो गया आपका धोबी। आगे चलते हैं अब question answers की तरफ। Reading is fun.
So first question is what does the child do, the baby do with the pebbles? जो बच्चा था वो पेबल्स के साथ मतलब कि छोटे छोटे पत्थरों के साथ क्या करता था? So the answer is the baby tries to put pebbles in her mouth thinking them it's real food. जो बेबी था वो पेबल्स को अपने मुंह में डालने का ट्राई करता था एंड सोचता था कि वो क्या है, रियल फूड है। आगे है second question, what does the baby do with the book? जो बे-, बेबी था वो क्या करता था बुक के साथ? The baby tear the pages of the book with her hands. जो बेबी था वो क्या करता था, बुक के पेजेस टीयर कर देता था, फाड़ देता था अपने हाथों के साथ। आगे है when does the baby laugh, मतलब कि जो बेबी था वो हंसता कब था? The baby laugh when she tears the pages of the book and her her brother scolds her. Baby कब कब हंसता था? जब वो एक तो सबसे पहले तो जब अपनी क्या कर देती थी, बुक के पेजेस फाड़ देती थी एंड जब उसका भैया उसे डांटता था। Why does the washerman bring donkeys? जो वॉशरमैन था वो डंकीज क्यों लाता था? The washerman brings donkeys to take away the dirty clothes to wash. जो गंदे कपड़े होते थे उनको साथ ले जाने के लिए जो वॉशरमैन होता था वो डंकी लाता था। आगे है टॉक टाइम, ये आपको खुद करना है। What is the funniest thing the baby does? तो आपको सबसे ज़्यादा मजाकिया चीज़ क्या लगी जो बच्चा करता था? तो मुझे तो ये लगी कि जैसे जब उसका भाई उसे डांटता था वो तब भी हंस रही होती थी, ठीक है। आगे है do you think the baby sister is really silly, why? आपको क्या लगता है जो बेबी सिस्टर थी वो सिली थी? अगर थी तो क्यों थी, अगर नहीं थी तो क्यों थी? देखो सिली तो वो नहीं थी। जो बच्चे थे ना, वो बच्चे जो होते हैं वो हमेशा ऐसी हरकतें ही करते हैं, सारे बचपन में ऐसे ही होते हैं, तो वो सिली नहीं होते हैं क्योंकि उन्हें मतलब पता नहीं होता ना कुछ, तो इसलिए वो चाइल्डिश हरकतें करते हैं। ओके, आगे चलते हैं, यहाँ पर पोएम दी हुई है उसे पढ़ते हैं। लेट्स मूव एंड डांस, तो मूव करना है और डांस करना है।
Hands are for clapping, clap clap clap. Feet are for walking, walk walk walk. Hips are for shaking, shake shake shake. Arms are for stretching, stretch stretch stretch. Eyes are for blinking, blink blink blink. Heads are for nodding, nod nod nod. Elbows are for moving, move move move. Mouths are for talking, talk talk talk. But ज़्यादा बातें नहीं करनी, टीचर्स को तंग नहीं करना है। नेक्स्ट है वर्ड बिल्डिंग। हमें फिलिंग द ब्लैंक्स करने हैं, ठीक है। स्टोरीज के अकॉर्डिंग हमें वर्ड बनाने हैं, जैसे silly, S I L L Y silly, P E B B L E S pebbles. यहाँ पर हो जाएगा स्ट्रीट्स, स्क्रोल मतलब कि डांटना, lessons, naughty, excitement, excitement, donkey. अब सेकेंड क्वेश्चन में हमें सिमिलर वर्ड बताने हैं, जैसे कि फुलिश हो गया तो चाइल्डिश, या फिर आप सिली भी लिख सकते हो, ठीक है। आगे है स्टोन्स तो पेबल्स, मिस्चीवियस, नॉटी। आगे है फेच, टू ब्रिंग या फिर टू गेट। आगे हमें फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं, वर्ड्स हमें बॉक्स में से लेने हैं। The dash are playing, the children are playing, children खेल रहे हैं। डैश आर हैप्पी, तो कौन हैप्पी है? दे आर हैप्पी, वो सब खुश है। They are playing catch, catch me if you can, अगर मुझे पकड़ सकते हो तो पकड़ के दिखाओ, तो पकड़म पकड़ाई खेल रहे हैं, तो कौन खेल रहा है? वो खेल रहे हैं, तो दे, ठीक है। आगे है द डैश rung, it's time for lesson, कौन बजी? बेल बजी, और अब लेसन का टाइम हो गया है। आगे है वन चाइल्ड मैनी चिल्ड्रन, एक बच्चा है तो ज़्यादा कौन होंगे? चिल्ड्रन होंगे। One fox many foxes, one duck many ducks, one goose many geese. अब जो वर्ड है उनके लास्ट में हमें फुल लगाना है एंड वर्ड बनाना है, जैसे कि playful, so the childrens are playingful. Flowers are beautiful, beautiful, यहाँ पे आई आ जाएगा। आगे है the books are useful and vegetables are plentiful. अब लास्ट में वैसे ही एल वाई लगाना है। The new shoes are lovely, lovely, really, slowly and softly.
आगे है that girl is always crying, she is childish. Childish. आगे है I slipped a banana peel on a banana peel, मतलब कि मैं बनाना पील जो था, बनाना बनाना था उसके ऊपर, उसके छिलके के ऊपर गलती से मेरा पैर पड़ गया एंड अब मुझे क्या लग रहा है, फुलिश फील हो रहा है, फुलिश। आगे है माय सिस्टर इज बेबिश। और आगे चलते हैं लेट्स राइट, अब हमें लिखना है, ठीक है, फाइव सेंटेंसेस फ्रेम करना है अगर हम घर में मदद करते हैं तो। I help my mother in cooking food, I help in my help my father in, हम कर सकते हैं कि क्लीनिंग वगैरह जैसे बाथरूम वगैरह हो गया या फिर कार वॉशिंग वगैरह, ठीक है। I also help my brother in studies, I also help my sister in, sister की आप मदद कर सकते हैं जैसे कि कोई ऑर्गेनाइज करना है सामान, या फिर आप अगर छोटी बहन है तो उसकी भी पढ़ाई में मदद कर सकते हैं, एंड ब्रदर का आप कोई काम करने में, होमवर्क वगैरह करने में हेल्प कर सकते हैं। I do all the work in the home. आगे है से अलाउड, आपको बोलना है donkey, monkey, turkey, sister, mother, father. Okay, ये बोल दिया हमने। लास्ट में है I am a popcorn, put me in a pan, shake me and shake me as fast as you can, I will pop. ठीक है, यहाँ पर हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। Thank you for watching this video till end. See you in the next chapter.